Hi friends, digital master YouTube channel पे आपका स्वागत है। China ने White Paper पब्लिश किया है कोविड 19 पे, उसके बारे में डिटेल्स में इस लेक्चर में हम देखेंगे। आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। इतना सब करने के बावजूद China का चिल्लाना शुरू ही है, अरे भाई है हमने नहीं किया, उसी का प्रूफ मतलब है White Paper. इस White Paper का नाम उन्होंने, इस डॉक्यूमेंट का नाम fighting COVID 19 China in action ऐसा रखा हुआ है। White Paper क्या होता है? White Paper एक रिपोर्ट होता है अबाउट ए कॉम्प्लेक्स इशू, फिर उसे उस रिपोर्ट को प्रेजेंट किया जाता है इशूइंग बॉडी को on that particular matter. China ने इसे अभी क्यों इशू किया आपको पता ही होगा। यूएस के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप और जो बाकी देश के जो लीडर्स है China को ब्लेम कर रहे थे कि तुम इस वायरस को लेके इतने ट्रांसपेरेंट नहीं थे, उसी के कारण इतने देश में बाकी इतने ह्यूमन कैजुअलिटीज हो गई, दुनिया अभी इकोनॉमिक क्राइसिस में आ गया है इसकी वजह से। उसी सबको लेकर रिसेंटली वर्ल्ड हेल्थ असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास किया गया और उस रेजोल्यूशन में ऐसा था कि अभी इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए कि ये वायरस का ओरिजिन कहाँ से हुआ था, ओके। और हैरानी की बात है China ने इस रेजोल्यूशन को बैकअप दिया है। इस White Paper में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या थे हम उस पर जरा फोकस डालते हैं। In the battle against the COVID nineteen इन्होंने जो अपने देश में जो प्रिवेंशन मेजर्स लिए, कंट्रोल एंड ट्रीटमेंट एफर्ट जो लिए है वो इस White Paper में मेंशन किया हुआ है। और जो उन्होंने एफर्ट्स लिए हैं at global level in international cooperation in the battle against the COVID nineteen वो उन्होंने मेंशन किया हुआ है। उनका कहना है कि जब से इस वायरस का आउटब्रेक हुआ था उनके देश में, तभी उनके दिमाग में एक ही बात थी कि लोगों की जान बचानी है। और वो आगे कहते हैं कि चाइनीज़ गवर्नमेंट ने मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव और स्ट्रिक्ट एक्शन लिए गए कोरोना वायरस को कॉम्बैट करने में। उन्होंने बोला बोला कि इस बैटल में जीतने के लिए कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में जो भी हो सकता था उन्होंने सब कुछ किया। समझो एक टाइम पे कभी लगा डॉक्टर्स नहीं है, नर्सेस अवेलेबल नहीं है, मेडिसिन नहीं है, उसकी सभी की अवेलेबिलिटी उन्होंने की। कभी लगा कि बेड्स अवेलेबल नहीं है उतने, तो उन्होंने हॉस्पिटल्स बनाए एट लिमिटेड टाइम बोल सकते हैं या रिकॉर्डेड टाइम में बनाए। इस White Paper के द्वारा उनका कहना है कि हम इस कोरोना वायरस पैंडमिक के दौरान भी और उसके बाद भी हम ग्लोबलाइजेशन को एडवोकेट करते हैं और मल्टीलैटरलिज्म में विश्वास रखते हैं। उसका मतलब है कि alliance of a multi nations, मतलब इस एक तरफ से अपने जो पीएम मोदी उन्होंने बोला था कि आत्मनिर्भर, उसको भी उन्होंने पॉइंट आउट किया है कि हम हमारे देश में ऐसा नहीं बोलते कि खाली मेड इन China ही होना चाहिए, मेक इन China ही होना चाहिए। तो उस हिसाब से उन्होंने इस सब, इस सवाल का भी उत-, जवाब दे दिया है। और उनका आगे कहना है जैसे कि लॉ को रिक्वायर्ड है वैसे ही हमने time to time information COVID nineteen पे रिलीज़ की है और ट्रांसपेरेंट मैनर में भी रखी है, ओके। ओवरऑल इस White Paper में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो मैंने आपसे शेयर किए। आपको प्रेजेंट सिचुएशन भी पता होगी कि प्रेजेंट में कितने केसेस है वर्ल्ड में। अभी फिलहाल प्रेजेंटली 68 लाख पीपल्स इन्फेक्टेड है इस कोविड नाइन्टीन वायरस से और, और इस कोविड नाइन्टीन से 4 लाख लोग अपनी जान गंवा चुके हैं इस दुनिया में।
और जहाँ पे China का जो कोविड नाइन्टीन का जो आंकड़ा है वो 84,177 है, वहाँ पे ही यूएस है वर्स्ट अफेक्टेड कंट्रीज़ में आती है। वहाँ पे 1.9 मिलियन केसेस है और वहाँ पे वन लाख नाइन थाउजेंड डेथ्स हो चुके हैं। अब सब लोग डोनाल्ड ट्रंप इनकी परेशानी को देख के समझ ही सकते होंगे, क्योंकि अभी नवंबर में यूएस में इलेक्शन है, तो ट्रंप अपने यूएस के जो प्रेसिडेंट इलेक्शन है उसके मैनिफेस्टो में क्या रखेंगे, क्योंकि सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट नेशन ही वर्स्टली अफेक्टेड है इस कोविड नाइन्टीन को लेकर। आपको पता होगा कि ग्लोबल इकोनॉमी इस कोरोना वायरस के आउटब्रेक के पहले ऑलरेडी सफ़र कर रहे थे, एक स्लो पोजीशन में थी। सीवियर रिसेशन की जो सिचुएशन है इस 2020 में, इसको ज़्यादा सफ़र नहीं कर पाएगी है इकोनॉमी। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ पे होता है हमारा इस टॉपिक का एंड। आपको सबको पता ही होगा यूपीएससी की डेट्स अनाउंस हो चुकी है, तो स्टडी से समझो आपका डिस्ट्रैक्शन होता होगा तो प्लीज़ उसे मत कीजिए। इस झमेले में मत पड़िए कि एग्ज़ाम होने वाली है नहीं। आप अपने स्टडी में कंटिन्यूटी बनाए रखें, आप अपना खुद का अपने माता पिता का ख्याल रखिए। स्टे होम स्टे सेफ। हम मिलते हैं अगले इंपॉर्टेंट टॉपिक में, तब तक के लिए गुड बाय।